हलो फ्रेंड्स वेलकम तो वाइबरनवर्शाड ओपाम मैं हूँ आशा इंदनी और आज की वीडियो में मैं आपसे शेर करने जा रही हूँ एक डिलिशियस नूट्रिशियस एंड हेल्दी रिसिपी जिसका नाम है ओस्मूदी ओस्मूदी मैं बनाने चाहरी हूँ बिना मिल् स्मूदी है बहुती फिलिंग है आपको लम्बे समय कि इसे लेने से भूप मेंले लगेगी चलिए बनाते है ओस्मूदी बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है सर्फ 30 ग्राप्स ओस्मुदी मैंने विकर ओस लिया है यह जल्दी से सोक हो जाते है फिर मैंने गिन केग 10 किशमिष्णी है, किशमिष्णी जगे आप एक डेट का भी इस्तमाल कर सकते हो लेकिन एक ही यूज कर लेड़ा और्स को सोब इसलिए करना चाहिए क्योंकि और्स में जो फाइटिक असे होता है तो वो सोब करने के बाद रिलीज होता है और उसके ओर्स की जो न्यूट्रियंट्स हैं वो बॉड़ी अच्छे से अब्सॉब कर लेती हैं इसलिए ओर्स को सोब करके लिजे या आप हमेशा ओर्स को रोस्ट करके लिजे मैंने यहां पर विकर ओट्स का इस्तमाल किया है आप रोल ओट्स का भी इस्तमाल कर सकते हों देखें ओट्स हमारे कम्प्लिटली फुल गए फिर यह जो बैटर है मैं मिक्सीर में डाल रही हूं और इसे हम ग्राइंड करेंगे बट बीफोर दार बहुत सारे चीजें हम इसमे डालेंगे बहुत सारे इंग्रिडेंट डालेंगे इसमें मैं डाल रही हूं थोड़ी सी डालचिनी यह हमारे मेटबोलिक रेट को इंक्रीज करती है यह कंप्लिटली ओप्शनल है इसमें मैं डाल रही हूं होममेड पीनट बटर आप मेरी होममेड पीनट बटर की रेसिप जरू देखिए, मैंने आपके साथ description box में उसकी link share किये और सबसे important, sweetener के लिए और लंबे समय तक आपको भूप ना लगे, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ one banana, still if you don't want to take banana तो आप आपल भी ले सकते हूँ still if you find कि नहीं और sweetener डालना चाहिए तो आप honeycomb apple syrup का या stevia का भी इस्तमाल कर सकते हूँ फिर हम इसे grind करेंगे देखिए, हमारी ठिक, delicious, nutritious, healthy oats smoothie रेडी है जिसमें मैंने बिल्कुल भी milk ने use किया है ना मैंने sugar यूज किया है देखिए, यह one glass smoothie completely ready है इसे में गानिश कर रही हूँ, almonds से मैंने सिफ तीन बादाम लिये हैं तो लीजे, हमारी ओट smoothie ready है, जो मिंटो में बन जाती है सब 10 मिनिट में यह ओट smoothie ready हो गई तो there is no excuse कि हमारे पास time नहीं है इसे आप पिऊगे तो आपको लंबे समय तक भूप नहीं लगेगी healthy है, nutritious है, delicious है, काफी सरे vitamins and protein से बरपूर है तो आप इसे आपके breakfast या lunch में या डिनर में इसे ले सकते हो summer में आप इसे enjoy कर सकते हो ice के साथ तो कैसी लगी यह recipe आप मुझे जरूर देखाए नहीं है